अगर आप बिगनर हो, फ्रेशर हो कि आपको अभी कोई भी सॉफ्टवेयर नहीं आता, तो मैं प्रीमियर और DaVinci में से आपको बोलूँगा कि आप DaVinci Resolve ही यूज़ कीजिए, वो आपके लिए बेस्ट होने वाला है। अगर आप स्विच करने की सोच रहे हैं DaVinci Resolve भी प्रीमियर से हम DaVinci Resolve शिफ्ट कर जाएं, तो मेरा मानना है कि आपको शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है। हाय एवरीवन, मेरा नाम है साजिद मैदान। तो आज के टॉपिक में हम बात करेंगे DaVinci Resolve और प्रीमियर के बारे में। काफ़ी लोगों के काफ़ी टाइम से कमेंट आ रहे थे कि सर हमने जो प्रीमियर है उस पर भी काम किया, अभी हमें DaVinci पे शिफ्ट होना चाहिए, या आप बिगनर्स हो आपको DaVinci Resolve use करना चाहिए या प्रीमियर। मतलब बहुत सारे पॉइंट क्रिएट होते हैं दिमाग में एक बिगनर्स के, या ऑलरेडी आप एक सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं प्रीमियर या अदर सॉफ्टवेयर, तो हमें DaVinci Resolve पे शिफ्ट होना चाहिए या नहीं। आज के टॉपिक में मेजरली मैं बात करने वाला हूं कि दोनों में से कौन सा सॉफ्टवेयर बेस्ट है, प्रीमियर या DaVinci Resolve। मैं पिछले 6 to 7 month से DaVinci Resolve use कर रहा हूं और प्रीमियर तो मुझे हो गया 4-5 साल ही हो गया यूज़ करते हुए। अगर बात करें कि 6 से 7 महीने यूज़ करने के बाद DaVinci Resolve का कंक्लूजन निकालें, सब लोगों को पता है कि कलर ग्रेडिंग के लिए वो माहिर माना गया है। ट्यूटोरियल ये लंबा भी हो सकता है, लेकिन स्टार्टिंग में ही मैं आपको बता देता हूँ, अगर दोनों में से कोई सॉफ्टवेयर पिक करना चाहते हो तो मैं आपको, अगर बिगनर्स हो, यहाँ पे भी सिचुएशन डिपेंड करती है, अगर आप बिगनर हो, फ्रेशर हो कि आपको अभी कोई भी सॉफ्टवेयर नहीं आता, तो मैं प्रीमियर और DaVinci में से आपको बोलूँगा कि आप DaVinci Resolve ही यूज़ कीजिए, वो आपके लिए बेस्ट होने वाला है। अगर आप स्विच करने की सोच रहे हैं DaVinci Resolve भी प्रीमियर से हम DaVinci Resolve शिफ्ट कर जाएं, तो मेरा मानना है कि आपको शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है? सबसे पहले अगर दोनों के इंटरफेस की बात करें, इंटरफेस में भी प्रीमियर सबसे आगे है, टेक्स्ट एंड ग्राफिक के मामले में भी प्रीमियर आगे है। अगर ऑडियो की बात करें, ऑडियो ऑडिशंस के अंदर आप डायनामिक लिंक कर सकते हो। अगर 3D graphics की बात करें, आप आफ्टर इफेक्ट में डायनामिक लिंक क्रिएट कर सकते हो। मतलब ये सारी चीज़ों से प्रीमियर बेस्ट है और एडिटिंग कटिंग्स के मामले में भी प्रीमियर ही बेस्ट माना गया है। मतलब हर एक चीज़, इफेक्ट्स हो गए, जो थर्ड पार्टी प्लगइन्स हैं, इफेक्ट्स हैं, अलर्ट्स हैं, वो मतलब बहुत ही यूज़र फ्रेंडली है प्रीमियर के साथ। मतलब बहुत पुराने समय से ये काम करते आ रहे हैं। और DaVinci की बात करें, समझ लीजिए एक नया ट्रेंड ही आया है DaVinci Resolve, लेकिन आप एक प्रीमियर यूज़ कर रहे हैं तो आप सोच रहे हैं कि यार मैं अब DaVinci Resolve पे शिफ्ट कर जाऊं, तो मेरा मानना है कि अगर आप बहुत अच्छी नॉलेज रखते हैं कलर ग्रेडिंग के ऊपर कि कलर स्कीम्स क्या हैं, उसके बाद वेक्टर स्कोप क्या है, स्किन टोन को करेक्शन कैसे करना है, उसके बाद वेव फॉर्म लूमा की जानकारी रखते हैं, उसके बाद आप RGB parade के बारे में जानकारी रखते हैं, तो आप बेझिझक होके DaVinci Resolve के ऊपर शिफ्ट हो सकते हैं। मेरा मानना है कि जब तक हमें इन चीज़ों की नॉलेज नहीं है, प्रीमियर के अंदर ही नॉलेज नहीं है कि ये क्या है, तो मेरा मानना है कि शिफ्ट होने की ज़रूरत नहीं, पहले हम इसी के ऊपर सीख लें। तो बेसिकली वैसे भी मैं पिछले 5-6 साल से जैसे बताया कि यूज़ कर रहा हूँ प्रीमियर, तो जैसे हमें कलर चाहिए वो वैसे मिल रहे हैं, वो भला हम गाने कर रहे हैं, भला वेब सीरीज़ कर रहे हैं, भला वो प्री वेडिंग कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि प्रीमियर बिल्कुल बेकार ही कलर ग्रेडिंग करता है, बहुत अच्छे अच्छे टूल हैं, लेकिन उसके ऊपर काफ़ी मेहनत लग जाती है। DaVinci के अंदर ये सारी चीज़ें बहुत ईजी हैं कलर्स में, मतलब ट्रैकिंग सिस्टम बहुत सॉलिड है, जिसकी वजह से मतलब ना कलर ग्रेडिंग सेम है। मेरा मानना है कि कलर ग्रेडिंग सेम है दोनों में, DaVinci सिर्फ आगे है ट्रैकिंग के मामले में, कलर ग्रेडिंग के मामले में नहीं, ट्रैकिंग। उसके अंदर वार्पर है, जो कुछ एडिशनल चीज़ें भी हैं, लेकिन आप प्रीमियर के अंदर थर्ड पार्टी प्लगइन यूज़ करो, आप कलरिस्टा 4 यूज़ कर सकते हैं, और भी बहुत सारे प्लगइन्स हैं यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो वार्पर है या सिलेक्शंस ट्रैकिंग बहुत सॉलिड है DaVinci के अंदर। अगर आपने मान लो स्किन को ट्रैक करना है या बॉडी को ट्रैक करना है या मतलब छोटे से आसमान की ट्रैकिंग करनी है, स्काई के कलर्स बाहर निकालने हैं, DaVinci Resolve चुटकियों में ये कर देता है। लेकिन प्रीमियर के अंदर बहुत सारे एफर्ट्स लगते हैं। अगर कंक्लूजन की बात निकाले, प्रीमियर और ये दोनों ऐसे खड़े हैं, सिर्फ कलर ग्रेडिंग में DaVinci Resolve थोड़ा अप है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा अप है, क्योंकि फिल्म्स वगैरह की ग्रेडिंग इसी पे होती है। क्यों होती है? अब ट्रैकिंग सिस्टम बहुत ईजी है। तो दो चीज़ें हमने सीखी कि ग्राफिक्स के मामले में हो गया, इंटरफेस कस्टमाइज कर सकते हो पूरा इंटरफेस प्रीमियर का, DaVinci के अंदर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है इन चीज़ों को समझना। अगर आप बिगनर्स हैं तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि DaVinci Resolve ही यूज़ करें। अगर आप स्विच करने की सोच रहे हैं, पहले आप ये सोचिए कि आपने प्रीमियर का एंड निकाल लिया, कि प्रीमियर के कलर्स थे हमने जो निकाल पाए है ना, जैसे vector scope, waveform, luma, RGB parade, skin tones, उसके बाद 4-वे कलर करेक्शंस है, उसके बाद कलरिस्टा 4 है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं प्रीमियर के अंदर। क्या वो चीज़ें हमने सारी यूज़ कर ली? उसके बाद ही हम डिसीजन ले कि यार काम नहीं बन रहा कि अब मैं DaVinci में स्विच हो जाऊँ। हमें अभी तक प्रीमियर ही नहीं आता अच्छी तरह, हम सोचते हैं नहीं मैं तो DaVinci सीख के बहुत अच्छे कलर निकाल लूँगा। बहुत ऐसे लोग मैंने देखे हैं 2-2 3-3 साल से DaVinci Resolve यूज़ कर रहे हैं, लेकिन कलर्स फिर भी प्रीमियर के मुकाबले नहीं निकाल पाते। क्यों? क्योंकि हमें नहीं पता कि कलर साइंस टेक्नोलॉजी एनालॉगस क्या है, उसके बाद ट्राइएडिक क्या है, कॉम्प्लीमेंट्री क्या है, कलर स्कीम्स क्या है। जब तक इन चीज़ों की नॉलेज नहीं है, वेक्टर स्कोप, जितने भी स्कोप्स हैं उनके बारे में नॉलेज नहीं है, तब तक हम किसी भी सॉफ्टवेयर में कलर अच्छे नहीं निकाल पाएंगे। उसके बाद बेसिकली मेरा ये वीडियो बनाने का मतलब यही था, क्योंकि मैं आगे वाले टॉपिक में DaVinci Resolve start करने वाला हूँ और हैप्पी न्यू ईयर सबको। ये वीडियो जो भी लोग देख रहे हैं, DaVinci Resolve हम स्टार्ट करने वाले हैं और जल्दी से इस वीडियो को शेयर करें। और प्रीमियर भी साथ में चलता रहेगा, ऐसा नहीं है कि प्रीमियर को बिल्कुल कट ऑफ कर देंगे, प्रीमियर साथ में चलता रहेगा और डाविंची भी चलता रहेगा। आपका खुद का डिसीजन होगा कि मेरे लिए कौन सा बेस्ट है। लेकिन मैंने तो जो एनालाइज किया है कि यार एडिटिंग के मामले में जो इंटरफेस से लेके हर एक चीज़ हमें 100% जो चीज़ें हैं वो मिल रही हैं प्रीमियर के अंदर, तो मुझे शिफ्ट होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर मुझे लगा यार कि मैं कल को अच्छी मूवीज़ करने लग गया या वेब सीरीज़ करने लग गया, मुझे लगा यार बजट अच्छा है, अब तो प्रीमियर के अंदर कलर हो ही नहीं रहे, तब मैं डिसीजन लूँगा कि यार अब DaVinci Resolve स्टार्ट करना चाहिए। जब पता है कि ऑलरेडी मैं वेडिंग का काम कर रहा हूँ या प्री वेडिंग का काम कर रहा हूँ, वो जितने कलर्स मुझे चाहिए या जिस तरह की ट्रैकिंग चाहिए या स्काई को निकालने के लिए, वो सारा का सारा प्रीमियर कर रहा है, तो मुझे शिफ्ट होने की ज़रूरत नहीं है अभी। हाँ, उस दिन शिफ्ट हो जाऊंगा जिस दिन बहुत बड़े लेवल के मेरे पास बॉलीवुड के म्यूज़िक वीडियो करने लग गया या मैं हॉलीवुड में चला गया, तब मैं डिसीजन ले सकता हूँ कि यार नहीं, अब तो डाविंची ही चाहिए। बाकी अपनी अपनी चॉइस है, अगर जिसके हाथ पे जो चीज़ बैठ जाती है उसके लिए वो ईजी हो जाती है। अगर DaVinci Resolve की बात करें, उसमें क्या है कि सबसे पहले मीडिया पेज आ जाता है, उसके बाद कट पेज आ जाता है, उसके बाद एडिट पेज आ गया, उसके बाद फ्यूज़न आ गया, फ्यूज़न के बाद आ जाता है कलर आ गया, कलर के बाद आ जाता है क्या था उसके बाद फेयर लाइट आ जाता है, फेयर लाइट के बाद डिलीवर आ जाता है। तो ये सारे पेजेस हैं, मतलब मान लीजिए हर एक सॉफ्टवेयर अलग है, सारे सॉफ्टवेयर्स, क्योंकि उनके पास एक ही ऑप्शन है। डाविंची ने पूरा रिजॉल्व के ऊपर, मतलब अपने सॉफ्टवेयर के ऊपर सारा जोर लगा दिया कि मेरे पास 3D का भी यही सॉफ्टवेयर है, ऑडियो का भी यही सॉफ्टवेयर है, उसके बाद कलर ग्रेडिंग का भी ये मेरे पास यही ऑप्शंस है, तो इसलिए उन्होंने काफ़ी जोर लगा रखा है इस सॉफ्टवेयर के अंदर। तो सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा है, ऐसा नहीं है कि कोई भी कम है। और आपको ये मात्र मुझे लगता है 28-29 हज़ार के अंदर आपको लाइफ टाइम के लिए मिल जाता है, या आप ब्लैक मैजिक का कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं उसके साथ भी फ्री मिल जाता है। प्रीमियर है जो आपको बिल्कुल फ्री नहीं मिलेगा, सब्सक्रिप्शन बेस है, हर महीने पे करने पड़ेंगे या ईयरली पे करने पड़ेंगे, क्योंकि अडोब पूरा सॉफ्टवेयर के ऊपर ही बेस्ड है, कोई भी प्रोडक्ट नहीं आ रहा है उनका। या डाविंची के पास उसके बाद अपने कंसोल हैं, पैनल्स हैं, ऑडियो के पैनल्स हैं, उसके बाद कैमरास हैं, काफ़ी सारे प्रोडक्ट है, वो और जगह से भी अर्निंग कर रहा है। लेकिन अडोब के पास सिर्फ उसके सॉफ्टवेयर्स है, अगर सदाबहार के लिए वो दे देंगे तो वो एकदम से रुक जाएंगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही। मेरा मानना है कि अगर आप प्रीमियर पे हैं तो आप प्रीमियर पे ही रहिए, पहले उसके कलर्स को समझ लीजिए, उसके ऊपर ग्रेडिंग अच्छे से सीख लीजिए। अगर नहीं फिर भी आपको लगता है कि नहीं मैंने उसी में जाना है उसी में, तो आप पिक कर सकते हैं, या बिगनर्स हैं आप DaVinci ही Resolve यूज़ कीजिए। Thank you so much, मिलते हैं अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही। GRY India channel subscribe कीजिए। धन्यवाद।